हेलो फ्रेंड्स, हैप्पी नवरात्रि। आज की वीडियो में हम सीखेंगे baju cutting और आज की क्लास में आपको सबसे ज़्यादा इजी और सरल तरीका बताऊँगी जिससे आपकी baju cutting perfect cutting होगी। तो सबसे पहले हमें baju cutting के लिए चाहिए होता है चेस्ट की मेजरमेंट और आर्म होल की राउंड की। तो चलिए आप चेस्ट की मेजरमेंट लिख लें, उसके बाद हमें करना है जिस तरह से मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ उस तरह से आपको आर्म होल राउंड लेना है। आपको इसी तरह से इंची टेप को रखते हुए इसकी बाजू की जो गोलाई है उसको नापना है। जितना आपको कंफर्टेबल लगे हाथ को आप अप डाउन कर सकते हैं, उसी के अकॉर्डिंग लीजिए। तो यहाँ पे मैं फिफ्टीन इंच ले रही हूँ और लेंथ आपको लेना है जहाँ पर शोल्डर जॉइंट है वहाँ से। उसके बाद मोहरे की आप फिटिंग के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो यहाँ पे स्लीव लेंथ दस इंच ले रही हूँ मैं। तो सबसे पहले चलिए मैं paper को ओपन करके दिखा दूँ आपको किस तरह से सेट करके रखना है। ये डबल फोल्ड है, आपको इसी तरह से paper को रखना है। उसके बाद और एक बार फोल्ड लगा लेनी है। तो आज की सिलाई क्लास में आपको मैं सबसे इजी तरीका बताऊँगी baju cutting की। तो सबसे पहले आपको हाफ इंच की इस तरह से निशान लगा लेनी है साइड में और इस लाइन को सीधा कर लेना है। तो यहाँ पे इस लाइन को मैं सीधा कर लूंगी पहले। तो स्केल से पहले आप इस लाइन को सीधा कर लें और जहाँ पर हमने हाफ इंच की निशान लगाई है वहाँ से आपको बाजू की लेंथ मेजर करना है। आपको जितना भी लंबा आप लेंथ रखना चाहते हैं स्लीव लेंथ आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दस इंच पे निशान लगा लिया है। इस तरह से आप निशान लगा लें। उसके बाद लाइन को सीधा कर देना है। इस तरह से आप सीधा कर लें। उसके बाद जहाँ से हमने स्लीव की लेंथ लगाई है वहाँ से एक इंच एक्स्ट्रा हमें सिलाई मार्जिन रखना है। तो इस तरह से हमें एक निशान लगा देनी है और इसको भी सीधा कर लेना है। तो ये दोनों मार्किंग हो गई है हमारी। तो जहाँ से हमने हाफ इंच की निशान लगाई है वहाँ से तीन इंच पे अंदर की तरफ एक निशान लगानी है गहराई के लिए। उसके बाद इस लाइन को भी हमें सीधा कर लेना है। तो जो मैं तरीका आज आपको बता रही हूँ बहुत ही ज़्यादा इजी है फ्रेंड्स। अगर आप चेस्ट के अकॉर्डिंग cutting करेंगे तो भी वही बाजू perfect cutting होगी और आर्म होल राउंड के अकॉर्डिंग भी करेंगे तो भी हमारा बाजू परफेक्ट बिठेगी। तो सबसे पहले हम चेस्ट के अकॉर्डिंग करेंगे। तो चेस्ट है हमारा थर्टी टू इंच, उसका वन फोर्थ कर लेना है। तो इस तरह से इंची टेप को थर्टी टू इंच पे रख लेना है। उसके बाद और डबल फोल्ड करके इस तरह से फोल्ड लगा लेनी है।
तो इस तरह से हमारा फोर पार्ट जो है निकल के आ जाएगा। तो हमारा आया एट इंच। तो जितना भी आपका चेस्ट का फोर्थ पार्ट आ रहा है उसमें हाफ़ इंच माइनस करना है। तो यहाँ पे माइनस करने से हमारा निकलता है सेवन पॉइंट फाइव इंच। अभी जो हमने हाफ़ इंच की निशान लगाई है अंदर की तरफ़, वहाँ पे इंची टेप को रखते हुए इस तरह से तिरछे में जहाँ पे हमने तीन इंच अंदर की तरफ़ निशान लगाई थी, वहाँ पे इस तरह निशान लगा देनी है। इस तरह से निशान लगाने के बाद साइड में जहाँ पे हमने हाफ़ इंच की निशान लगाई थी, वहाँ पे 1.5 इंच, डेढ़ इंच पे निशान लगा लीजिए। इस तरह से आपको अंदर की तरफ़ नहीं, बाहर की तरफ़ निशान लगानी है। इस तरह से। इस तरह से आपको डेढ़ इंच पे निशान लगा देनी है, जहाँ से हमारी गोलाई स्टार्ट होगी। तो अभी हम जो हमारी मोहरी की राउंड है, वहाँ पे हम निशान लगा लेंगे फिटिंग। तो यहाँ पे हमने फिटिंग के भी निशान लगा ली है, जितना आपका फिटिंग है आप लगा लें। उसके बाद इस लाइन को तिरछे में मिला लीजिए। तो हमारे जो फिटिंग के निशान थे, इनको हमने मिला लिया है। अभी हम बाजू की जो हमने राउंडिंग लिया था, उसकी अकॉर्डिंग करेंगे तो हमारा 15 इंच था, इसका हमें हाफ़ कर लेना है। तो इस तरह से आप हाफ़ लेंगे तो वही 7.5 इंच ही आएगा। ये देखिए, अब अगर आर्म होल राउंड की अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो इसका हाफ़ ले लीजिए, इसमें आपको कोई भी घटाना नहीं है। तो देखिए, इस तरह से चेस्ट और आर्म होल राउंड के अकॉर्डिंग किस तरह से इजी तरीके से आप baju cutting कर सकते हैं। तो जहाँ पर हमने डेढ़ इंच बाहर निशान लगाई थी, वहाँ से आपको आर्म होल की जो शेप होती है, आपको वहाँ से ड्रॉ करना है। तो यहाँ से डेढ़ इंच जहाँ आपने दिए थे, वहाँ से आपको इस तरह से राउंडिंग में इस तरह से शेप दे देना है। और सबसे पहले आप सिलाई मार्जिन लगा लीजिए इस तरह से जितना आप चाहते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से सिलाई मार्जिन ऐड कर लीजिए और इस राउंडिंग को इस तरह से मिला लीजिए। तो इस तरह से देखिए, अभी हम जो फ्रंट आर्म होल की गोलाई होती है उसको हम अंदर से इस तरह से शेप दे देंगे। तो ये फ्रंट पार्ट के लिए बेसिकली होता है फ्रेंड्स। तो इस निशान को गहरा कर लेते हैं। इस तरह से आपको शेप देना है। तो I hope अगर आपको वीडियो समझ ना आए तो आप ज़रूर से कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अभी जो हमारे बाहर के निशान है उससे पहले हम cutting करना स्टार्ट करेंगे। आपको baju cutting जो हमने हाफ़ इंच निशान लगाई थी अंदर की तरफ़, वहाँ पे नहीं करना, उसके जो बाहर है paper हमें वहाँ से cutting करना है। क्योंकि जो हमने हाफ़ इंच निशान लगाई है और इस तरफ़ जो बाहर है हाफ़ इंच जो एक्स्ट्रा paper वो हमारे सिलाई मार्जिन में चला जाएगा। इसीलिए इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है और इसकी cutting करनी है। तो जो भी हमने एक्स्ट्रा paper है उसको पहले कट कर लेना है।
cutting कर लीजिए, उसके बाद यहाँ पे एक नोच लगा लीजिए। तो यहाँ में जहाँ पे फिटिंग होती है हमारी, वहाँ पे मैं नोच लगा दे रही हूँ। और इस तरह से यहाँ पे भी एक हमें नोच लगानी है। इस तरह से कट लगाने के बाद इसको इस तरह से सीधा कर लेना है। उसके उसके बाद जो हमारा तो देखिए ये हमारा फ्रंट है और ये हमारा बैक पार्ट में जॉइंट होगा। तो अभी हम इसको भी अलग कर लेते हैं। इस तरह से हमें इसको अलग कर लेना है। तो देखिए इस तरह से हमारा पूरी तरह से baju cutting हो चुका है। तो आपको इसी तरह से फॉलो करते हुए जिस तरीके से मैंने बताया है आपको आपको उसी तरीके से अप्लाई करनी है baju cutting में। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं किस तरह से हमारी जो बाजू की सिलाई होने के बाद वो परफेक्टली जितना आप स्लीव की लेंथ रखे होते हैं उतना आएगा। तो देखिए ये जो हमारा एक्स्ट्रा है ये तो हमारा फोल्ड में चला जाएगा सिलाई में। तो यहाँ से मैं इंची टेप को रखूंगी और ये जो हाफ इंच यहाँ पे हमें दस इंच फिटिंग रखे हैं और जो हाफ इंच एक्स्ट्रा है वो हमारा इस तरह से सिलाई में चला जाएगा। अगर हम जहाँ पे हाफ इंच निशान लगाए वहां से अगर cutting करते तो हाफ इंच हमारा कम हो जाता, जो कि हमारा स्लीव लेंथ घट के साढ़े नौ इंच हो जाता। तो इस चीज को भी हमें बहुत ज्यादा ध्यान में रखना होता है। तो आप देखिए यहाँ पे दस इंच हमारा स्लीव लेंथ आ गया और जो एक्स्ट्रा है हमने हाफ इंच निशान लगाया वो हमारा सिलाई में चला जाएगा। तो ये सब हमारा सिलाई में चला जाएगा। तो इस तरह से आपको baju ki cutting कर लेनी है और आप चाहे तो इस तरफ आप तुरपई लगा सकते हैं या तो आप टाके भी लगा सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी। तो ये तो हमारा हो गया फुल स्लीव की cutting. अभी हम करेंगे हाफ स्लीव की cutting. तो उसके लिए सेम आपको उसी तरह से paper लेना है। तो ये देखिए मैंने paper ले ली है, ये भी कुछ इसी तरह से डबल फोल्ड मैंने एक paper ले ली है। उसके बाद इस तरह से paper को फोर फोल्ड में सेट कर लेना है। paper सेट हो चुका है। अभी आप जितना भी आप हाफ स्लीव की लेंथ रखना चाहते हैं उसी अकॉर्डिंग नाप ले लीजिए। तो यहाँ पे मैं जो हाफ स्लीव की लेंथ रखूंगी फाइव इंच। तो सबसे पहले हम बाहर की तरफ एक इंच पे निशान लगाएंगे जो कि सिलाई मार्जिन होगा, और वहां से हमें फाइव इंच पे जितना आपका लेंथ चाहते हैं उतना ले लीजिए और हाफ इंच एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन। तो इसी तरह से नीचे की तरफ भी हमें इसी तरह हमें निशान लगा लेनी है। फिर एक इंच सिलाई मार्जिन, फिर वहां से हमें फाइव इंच पे निशान, फिर हाफ इंच सिलाई मार्जिन। तो अभी इन लाइनों को हम सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पर स्केल की हेल्प से आप सीधा कर लें तीनों लाइनों को।
तो आप देखिए तो हमने यहाँ पे फुल स्लीव में थ्री इंच की गहराई दी थी अंदर की तरफ़। तो हम यहाँ पे जो हाफ़ स्लीव है, यहाँ पे हाफ़ इंच घटाते हुए हम ढाई इंच पे निशान देंगे। तो इस तरह से अंदर की तरफ़ ढाई इंच पे निशान लगानी है। तो इस लाइन को स्केल के हेल्प से हम सीधा कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं पहले लिख देती हूँ कि यहाँ पे हमने लिया है 2.5 इंच की गेप। तो इस तरह से यहाँ पे साइड में आपको डेढ़ इंच पे निशान लगा लेनी है, जहाँ से हमारी आर्म होल राउंड देना स्टार्ट होगा। तो जितना हमारा आर्म होल राउंड था, उसका हाफ़ हमें लेना है। तो हमारा आया था साढ़े सात इंच। इस तरह से तिरछे में मिला लेनी है और फिटिंग के निशान दे देनी है। तो यहाँ पे मैंने दोनों फिटिंग के निशान दे दिया है और इसको मैंने तिरछे में मिला ली है। उसके बाद एक्स्ट्रा लेनी है सिलाई मार्जिन। इस तरह से मार्जिन डाल दिया है मैंने। आपको भी इस तरह से मार्जिन लगा लेनी है। और जहाँ पे हमने डेढ़ इंच की निशान दी थी, वहाँ से हमें स्लीव की जो हमारा शेप होती है वो ड्रॉ करना है। तो इस तरह से हमने स्लीव की निशान दे दी है और अंदर की तरफ़ हाफ़ इंच की गेप रखते हुए इस तरह से अंदर से निशान लगा लेनी है। जो मैंने आर्म होल की राउंड की निशान दी थी, उसको मैं थोड़ा सा गहरी कर देती हूँ। अब जितना फिनिशिंग के साथ राउंड शेप दे सकते हैं, उतना अच्छा रहेगा। तो इस तरह से हमें पहले बाहर की साइड से cutting करनी है। इस तरह से cutting कर लीजिए एक्स्ट्रा paper. तो हमारा एक्स्ट्रा कट हो चुका है। अभी हमें सेंटर में इस तरह से कट लगाना है। अभी हम बाजू को कर लेंगे सीधा। इस तरह से आप सीधे कर लें। उसके बाद जो हमारा फ्रंट पार्ट की जो हमने गोलाई दी थी, उसको हम कट करेंगे। अगर आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो ज़रूर से लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए। अगर आपके भी फ्रेंड्स कोई सिलाई सीख रहे हैं तो ज़रूर से उसको भी शेयर कीजिए। तो इस तरह से हमारी baju cutting पूरी हो चुकी है। तो यहाँ पे आज मैंने फुल baju cutting और हाफ़ baju cutting की आइडिया शेयर की है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आज की जानकारी तो ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा और वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर से लाइक कीजिए। और वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you so much. इसी तरह से मैं आपके लिए सबसे ज़्यादा इजी और सरल तरीका लेके आऊँगी। तो आप मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। Thank.